Hello friends, आप सभी का मेरे YouTube channel Gothrough fine art में स्वागत है। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना है, ये तो आप लोग को मालूम है। तो आज जो हम वीडियो लाए हैं, आशा करती हूँ कि आप ये देख के समझ पा रहे होंगे। हमने आप लोग से प्रॉमिस किए थे और हमने कम्युनिटी में भी डाले थे कि जिस जिस भी टॉपिक पे सबसे ज़्यादा मुझे वोटिंग मिलेगी, मैं उस टॉपिक पे नेक्स्ट वर्क करूँगी, राइट। तो सबसे ज़्यादा जो मुझे वोट मिला है वो मुझे मिला था यूनिवर्सिटी के लोगो, मोटो, इस्टेब्लिशमेंट और उनके founder मेंबर कौन है। तो आज मैं उसी की वीडियो लेके आई हूँ। आशा करती हूँ कि आप लोग एंजॉय करेंगे। अब मैं सबसे पहले इसके बारे में बता दूँ कि अगर आप इसे स्टडी करते हैं तो इससे आपको क्या प्रॉफिट होगा। इससे आपको सबसे पहले प्रॉफिट तो ये होगा कि जो भी K V S, N V S के एग्ज़ाम होते हैं, D S S B, T G T, P G T, उसमें कभी-कभी, हमेशा नहीं, एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस नहीं है, अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चंस है, एक दो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि विश्व भारती की स्थापना किसने की है, या फिर विश्व भारती का जो स्थापना हुआ है वो कब हुआ है, कौन से ईयर में हुआ है, ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ये दो क्वेश्चंस किसी भी यूनिवर्सिटी से हो सकते हैं, चाहे वो MAHARAJA SAYAJIRAO UNIV हो, चाहे बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी हो, या फिर जे एन यू हो, any others universities belong to the fine art and drawing university. तो आज हम सबसे पहले विश्व भारती के बारे में बात करेंगे। विश्व भारती कहाँ है? तो विश्व भारती शांति निकेतन में है। और शांति निकेतन कहाँ है? तो शांति निकेतन आपका बीरभूम डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, वेस्ट बंगाल में है, पश्चिम बंगाल की यूनिवर्सिटी है। ओके, तो सबसे पहले इसका हम मोटो जानेंगे। ये जो आप देख रहे हैं शांति निकेतन लिखा हुआ, स्वास्तिक बना हुआ है और अल्पना टाइप का बना हुआ है, ये आपका लोगो है विश्व भारती का। तो विश्व भारती की मोटो क्या है ये जानना बहुत ज़रूरी है। क्यों जानना ज़रूरी है इसके बारे में सबसे पहले बात करेंगे। जब भी आप N V S, K V S, D S S B या फिर किसी भी असिस्टेंट प्रोफेसर्स के लिए आप जाते हैं इंटरव्यू देने के लिए, तो दे will ask you कि आपने कहाँ से पढ़ाई की है, राइट। तो आप कहते हैं कि हमने एम एफ ए शांति निकेतन से किए हैं, या फिर एम एस यू से, या बी एच यू से, या जे एन यू, या फिर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, या फिर दिल्ली कॉलेज ऑफ art, जो भी यूनिवर्सिटी आपकी होती है आप मेंशन करते हैं। उसके बाद वो पूछते हैं कि ठीक है, आपने इस यूनिवर्सिटी से पढ़ाई की है तो उस यूनिवर्सिटी का मोटो क्या है, या फिर उसका founder मेंबर कौन है, या फिर कब एस्टेब्लिशमेंट हुआ है, इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसलिए ये जो टॉपिक है ये दो चीज़ों में आपको हेल्प करेगा, एक तो एग्जाम में हेल्प करेगा और दूसरा आपको किसी भी टाइप का इंटरव्यू हो वहाँ पे बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो मोटो है यात्रा विश्वम भवत ये का निदम। संस्कृत वर्ड है, थोड़ा सा प्रोनाउंस करने में मुझे भी प्रॉब्लम हुई थी स्टार्टिंग में, अभी भी होती है क्योंकि बहुत लंबा है। लाइक यात्रा इजी है, विश्वम भी इजी है, अब इसको तोड़ देंगे, भवत ये कानिदम, भवत ये कानिदम। फाउंडेड बाय रविन्द्रनाथ टैगोर, यानी कि शांति निकेतन विश्व भारती को जिन्होंने खोजा है वो हैं आपके रविन्द्रनाथ टैगोर, जो कि 1913 में गीतांजलि पुस्तक को लिखे हैं और साथ ही साथ इनको नोबेल प्राइज भी मिल चुका है। अब विश्व भारती नाम का मतलब क्या है? ये जो विश्व भारती है, ये विश्व भारती किस चीज़ के लिए स्टैंड करता है? Visva Bharati is stands for. तो विश्व भारती का जो मतलब है वो मतलब है the communion of the world with India. क्या है इसका मीनिंग? इसका मीनिंग है the communion of the world with India, यानी कि इंडिया को पूरे विश्व के साथ जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, उसका ही मतलब है विश्व भारती। फिर मैं यहाँ छातिम तला लिखी हूँ। अब छातिम तला क्यों लिखी हूँ बता देती हूँ। वहाँ पे जो भी भवन होते हैं ना, वहाँ पे जो भी पेड़ वगैरह होते हैं वो हर एक पेड़ की नाम होती है। लाइक चीना भवन जैसे हैं, छातिम तला है, फिर आपका आश्रम है, या फिर आपका आ, एक और भवन है, आ, मैं भी भूल रही हूँ, जो भी है, ठीक है। तो इस तरह से जो भी नाम होते हैं उसका सब कुछ मतलब, चीना भवन का मतलब हो गया कि वहाँ पे चाइनीज पढ़ाया जाता है और वहाँ पे चीनी भवन है। उसी तरह से आपका पाठ्य भवन है, विद्या भवन है, शिक्षा भवन है, ये सब के अंदर अंदर कैटेगरी होता है। अब छातिम तला जो कि है एक वृक्ष का नाम रखा गया है छातिम तला, यानी कि वो वृक्ष के नीचे जब आप बैठते हैं, अगर मान लीजिए मैं वहाँ पे अभी बैठी हुई हूँ और मुझे कोई ढूंढ रहा है तो उसको कहेंगे कि वो देखिए वो लड़की है और वो छातिम तला के पेड़ के नीचे बैठी हुई है, राइट। तो छा तो छातिम तला का मतलब क्या है ये समझना बहुत ज़रूरी है। तो छातिम तला का मतलब होता है at the heart of the town, at the heart of the town, यानी कि जो भी शहर है उनका अगर आप दिल जीत लेते हैं या फिर उनका अगर जैसे हम कहते हैं ना इस शहरों का राजा है, उसी तरह से छातिम तला हुआ। कला भवन कब इस्टेब्लिश्ड हुआ, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कला भवन आपका 1919 में इस्टेब्लिश्ड हुआ था। शांति निकेतन, अब जब हम कहते हैं कि शांति निकेतन, विश्व भारती तो यूनिवर्सिटी का नाम है, बट विश्व भारती कहाँ पड़ता है तो शांति निकेतन बोलपुर में। अब शांति निकेतन का क्या मतलब है? शांति निकेतन का मतलब है the abode of peace. Shanti Niketan means the abode of peace, यानी कि वहाँ पे बहुत ही शांति है, इवन सच में शांति है। अगर आप वहाँ पे कभी घूमने चल जाएंगे तो इतना अच्छा और इतना शांत वातावरण है, बहुत अच्छा लगता है। इसलिए उस जगह का नाम ही शांति निकेतन रखा गया है और शांति निकेतन को इंग्लिश में हम बोलते हैं the adobe of peace. तो ये जो मैं पाँच छः क्वेश्चंस करवाई हूँ ये इंटरव्यू पर्सपेक्टिव से और साथ ही साथ K V S, N V S, D S S B perspective से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें से दो क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है कला भवन का एस्टेब्लिशमेंट और किसने फाउंड किया है, और MOTTO याद रखिएगा। ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चंस कभी भी पूछे जा सकते हैं एग्जाम लेवल पे।
और इंटरव्यू के सारे ही इम्पॉर्टेंट है। Next we are talking about the Maharaja Sayajirao university, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म कहते हैं एमएसयू। अब देखिए ये एमएसयू का लोगो है। इस लोगो में आप क्या देख रहे हैं, लोगों को बात करना भी बहुत ज़रूरी है कि कौन से लोगों में क्या है। तो शांति निकेतन के लोगों में जो है एक अल्पना है या डिजाइन है कह सकते हैं, और स्वास्तिक का चिन्ह है। पूछ सकते हैं कि विश्व भारती के लोगों में क्या है या फिर उसका मैस्कॉट क्या है, तो याद रखना है उनका मैस्कॉट जो है स्वास्तिक और अल्पना या फिर डिजाइन आप कह सकते हैं। नेक्स्ट है एमएसयू। एमएसयू का क्या है, कमल है और कमल में दीपक जल रहा है, ठीक है, देख ही रहे हैं आप, कमल है और कमल में दीपक जल रहा है। कब स्टेब्लिशमेंट हुआ है, 1949 में। इसका MOTTO क्या है, MOTTO है सत्यम शिवम सुंदरम। MOTTO क्या है, सत्यम शिवम सुंदरम। अब हम इंग्लिश में जान लेंगे कि सत्यम शिवम सुंदरम का मतलब क्या होता है। तो love of beauty, goodness and intellectual curiosity, यही है आपका सत्यम शिवम सुंदरम। और हम जब बच्चे थे तो हम लोग ऐसे भी पढ़ते थे कि सत्यम शिवम सुंदरम का मतलब होता है जो सत्य है वही शिव है और जो शिव है वही सुंदर है। बट उसी को अगर हम ट्रांसलेट करें तो इसका मीनिंग होता है love of beauty, goodness and intellectual curiosity, जो कि है आपका एमएसयू का MOTTO है। एस्टेब्लिश्ड 1881 लिखी हूँ, कंफ्यूज मत कीजिएगा, आप क्यों लिखी हूँ 1881 बात करती हूँ। एमएसयू जो कि है MAHARAJA SAYAJIRAO, ये यूनिवर्सिटी नहीं था, ये पहले जो था कॉलेज था। पहले क्या था, कॉलेज था। पता नहीं ऐसा क्यों लिखा रहा है, एनीवे मैं फिर से लिख देती हूँ। पहले जो था ये कॉलेज था, तो 1881 में सबसे पहले कॉलेज के रूप में इसे जाना गया। It became university in 1949, यानी कि जब हम एमएसयू के बारे में बात कर रहे हैं तो एमएसयू आपका 1949 में एस्टेब्लिश्ड हुआ, बट 1881 में कॉलेज के रूप में जाना जाता था, कॉलेज थे। चांसलर कौन है? चांसलर वहाँ के है शुभंगिनी राजे गायकवाड़, शुभंगिनी राजे गायकवाड़, राजा गायकवाड़। वाइस चांसलर कौन है? Parimal Vyas. Established by Pratap Singh Gaekwad of Baroda. किनके द्वारा एस्टेब्लिश किया गया है? तो बड़ौदा के जो गायकवाड़ थे उनका नाम था प्रताप सिंह। और गुजरात क्या है? तो third largest city in the Indian state of Gujarat, यानी कि गुजरात जो कि है, जो स्टेट है गुजरात, वो थर्ड लार्जेस्ट सिटी है इंडिया का, मतलब अपने स्टेट का, गुजरात के स्टेट का, ठीक है। नेक्स्ट है कहाँ लोकेटेड है? तो located on the banks of the Vishwamitri river, यानी कि विश्वामित्री नदी के किनारे जो भी है आपका ये लोकेटेड है। We are moving to the next university which is Banaras Hindu university और KASHI हिंदू विश्वविद्यालय बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब इसका अगर हम मैस्कोट देखें तो देखिए माँ सरस्वती को दिखाया गया है। इसका MOTTO क्या है, आप ऊपर लिखा हुआ ही देख रहे हैं, विद्या अमृतमस नुते लिखा हुआ है, विद्या अमृतमस नुते, यही इनका MOTTO है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा इंग्लिश में, जब हम बोल रहे हैं विद्या अमृतम मसनुते तो इसको इंग्लिश में हम क्या बोलेंगे, इंग्लिश में बोलेंगे नॉलेज इम्पार्ट्स इमोर्टेलिटी। क्या बोलेंगे, नॉलेज इम्पार्ट्स इमोर्टेलिटी। तो कुछ भी याद रखिए, अगर आप इंग्लिश में पकड़ अच्छा है तो आप इंग्लिश को याद रखिए, अगर आपकी पकड़ हिंदी है तो आप हिंदी में याद रखिए। इनका MOTTO है विद्या अमृतम मसनुते, और इंग्लिश में अगर हम MOTTO की बात करें तो नॉलेज इम्पार्ट्स इमोर्टेलिटी। नेक्स्ट हम बात करेंगे फाउंडेड के बारे में, किन्होंने फाउंड किया और कब किया। तो 1916 में फाउंड किया गया है, किनके द्वारा, ज्वाइंटली यानी कि दो लोगों के द्वारा खोज किया गया था। पहले जो है महाराजा ऑफ दरभंगा रामेश्वर सिंह और मदन मोहन मालवीय सुंदरलाल के द्वारा आपका ही बनारस हिंदू विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय को इस्टेब्लिश किया गया है। इसका सील क्या है यानी कि मैस्कॉट क्या है, अभी हम बात कर दिए थे कि सील ऑफ बीएचयू है आपका गॉडेस सरस्वती, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं। चांसलर कौन है, गिरिधर मालवीय चांसलर हैं, और ये चेंज होते रहते हैं, ये चीज़ याद रखिएगा। ये नहीं है कि चांसलर अगर यही है तो दस साल बाद भी यही होंगे, कभी दो साल के लिए अपॉइंटमेंट होता है, कभी दो पाँच साल के लिए होता है, या फिर मान लीजिए कि उन्होंने इस्तीफा दे दिया, रिजाइन दे दिए, तो उनके जगह पे कोई नए चांसलर आएंगे। तो ये परमानेंट नहीं होता है। चांसलर वाइस चांसलर ये परमानेंट नहीं होता है। ये जब भी आप इंटरव्यू देने जाएं तो एक बार इसे ओपन करके देख लीजिएगा जिस भी यूनिवर्सिटी से आप पढ़ाई किए हैं कि उनके चांसलर और vice chancellor, recent chancellor vice chancellor कौन है। तो चांसलर आपके हो गए हैं गिरिधर मालवीय और वाइस चांसलर हैं राकेश भटनागर। अब हम बात करेंगे जो कि आप लोगों ने छोटे में भी या फिर नाइन्थ टेंथ में जब भी आप मदन मोहन मालवीय के बारे में पढ़े होंगे तो ये स्टोरी सुने होंगे कि मदन मोहन मालवीय को ये जो लैंड मिला था ये डोनेटेड लैंड है, और किनके द्वारा डोनेट किया गया था, तो land donated by Kashi Naresh Prabhu Narayan Singh, Kashi Naresh Prabhu Narayan Singh. और मैं आप लोग के साथ एक छोटी सी स्टोरी शेयर करना चाहूँगी कि इसकी स्टोरी ऐसी है, मतलब हमारे पिताजी या फिर ऐसे दादाजी लोग या फिर पुराने ज़माने के जो लोग थे, ये लोग कहानी सुनाया करते थे कि बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी जो कि अभी मदन मोहन मालवीय के लिए बहुत फेमस है क्योंकि वही उनके founder हैं, तो ये लैंड उनको इतना बड़ा लैंड, इतने बड़े एकड़ में ज़मीन कैसे मिली।
तो ये ज़मीन ऐसे मिली थी, कुछ हुआ था तो जो वहाँ के राजा थे, यानी कि जो लैंड को डोनेट किए हैं काशी नरेश प्रभु नारायण सिंह, उन्होंने मदन मोहन मालवीय को बोला कि एक दिन में आप जितना दौड़ सकते हैं, एक दिन में आप जितना दौड़ सकते हैं वो पूरा का पूरा लैंड आपका हो जाएगा। तो सुबह से लेके शाम तक मदन मोहन मालवीय बिना रुके बिना खाए पिए दौड़ते रहे और दौड़ के जितना भी लैंड ले सके ले लिए। और उसी लैंड पे आज आप जितने भी यूनिवर्सिटीज़ और उसके सब इंस्टीट्यूशन, जैसे कि वहाँ पे आईआईटी का भी है भी बनारस में, साथ में मेडिकल के लिए बहुत अच्छा है, लॉ के लिए है, I mean there are various department in BHU we can see and imparts knowledge also. तो ऐसा है वहाँ का। और उसके बाद जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कला के पर्सपेक्टिव से वो है भारत कला भवन। तो भारत कला भवन जो कि है 1920 में इस्टेब्लिश्ड हुआ है। भारत कला भवन के founder कौन है? तो भारत कला भवन के founder आपके हैं राय कृष्णदास, राय कृष्णदास एंड महामना पंडित एंड मदन मोहन मालवीय। ये तीनों ही जो कि हैं आपके founder मेंबर हैं किसके? भारत कला भवन के। और भारत कला भवन 1920 में इस्टेब्लिश्ड हुआ है। और माना नहीं जाता है बल्कि ऐसा ट्रू है कि भारत कला भवन जो कि है अभी तक में सबसे अच्छे कलेक्शन और गैलरी है आपका इंडिया में। इवन जैसे हम भारत भवन बोलते हैं भोपाल में है, या फिर पटना म्यूजियम है, या फिर बहुत सारे कलेक्शंस के लिए चीज़ विख्यात हैं, बट भारत कला भवन जो कि है बहुत ही नामी है। और इंडिया में देखा जाए तो ऐसा कलेक्शन आपको शायद ही किसी म्यूजियम में या फिर गैलरी में मिलेगा। तो भारत कला भवन जरूर से याद रखिएगा कहाँ है, तो बनारस में। इस्टेब्लिश कब हुआ है? 1920 में। और इसके founder मेंबर कौन है? तो राय कृष्णदास, महामना पंडित एंड मदन मोहन मालवीय। तो ये था आज का सेशन। आशा करती हूँ कि आप लोग को ये वीडियो बहुत पसंद आई होंगी और बहुत ही नॉलेजेबल वीडियो रही होंगी। तो कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी। अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो मैं नेक्स्ट वीडियो भी लेके आऊँगी। अगर इस वीडियो पे अच्छे लाइक अच्छे व्यूज मिलते हैं, अगर आप लोग इसे शेयर करते हैं तो जैसे कि जेएनयू है, जामिया मिलिया इस्लामिया है, दिल्ली कॉलेज ऑफ art है, लखनऊ यूनिवर्सिटी है, फिर आपका इलाहाबाद इलाहाबाद यूनिवर्सिटी है, या फिर आपके अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, तो इनके founder member, motto, founded by, फिर उनके वाइस चांसलर, चांसलर कौन है, MOTTO क्या है उनका, उनका मैस्कॉट क्या है, यानी कि सील क्या है, ये सब मैं आप लोग के साथ विथ इमेजेस लाऊंगी अगर इस वीडियो को अच्छे रिस्पॉन्स मिलेंगे तो। अगर आप लोग इंटरेस्टेड नहीं होंगे तो मैं इसके ऊपर नेक्स्ट वीडियो नहीं बनाऊंगी। अगर आप लोग कमेंट करेंगे कि हाँ मैम इस पे और वीडियो बनाइए तो मैं ज़रूर बनाऊंगी। और अगर आप लोग कोई यूनिवर्सिटी मेंशन करना चाहते हैं, पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी की मैम इसी के ऊपर आप बनाइए, फॉर एग्जांपल जैसे मैं दिल्ली कॉलेज ऑफ art बोल रही हूँ, हो सकता है आप बोलेंगे कि लखनऊ कॉलेज के ऊपर बनाइए, तो मैं उसके ऊपर भी ज़रूर बनाऊंगी। तो अभी के लिए आप लोग को बस इतना करना है कि जल्दी से वीडियो को लाइक कर देना है और साथ ही साथ उसी के साथ शेयर कर देना है। और जो लोग हमारे चैनल पे बिल्कुल नए हैं वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इसी तरह की वीडियो आपको हमेशा मिलते रहे। और मैं लास्ट में सबको कहना चाहूँगी कि happy Diwali and wish you all the wealth, health, prosperous and joy. और जैसा कि सभी कहते हैं कि पटाखे मत फोड़िए, तो पटाखे कम फोड़िए, कम आवाज़ वाली फोड़िए, थोड़े से फुलझड़ी वगैरह जला सकते हैं, मैं तो यही रिकमेंड करूँगी। और अच्छा भी लगता है फुलझड़ी जलाना, ज़्यादा पैसे खर्च मत कीजिए। मैं तो ऐसा लगता है कि पटाखा जलाना तो ऐसा लगता है कि पटाखा नहीं आप पैसे जला रहे हैं, राइट, ऐसा लगता है, क्योंकि आप पचास रुपये का पटाखा लाए और उसे जला दिए, तो आपने क्या जलाया, आपने तो पैसे ही जलाए। उस पैसे को आप कुछ अच्छे चीज़ें में काम ला सकते हैं, आप अपने लिए किताब खरीद सकते हैं, कुछ अच्छी स्टोरी बुक ले सकते हैं, या फिर जैसे कि मैं भी कही हूँ कि आप लोग मेरे चैनल पे हमेशा पढ़ाई करते हैं, तो अगर कोई कुछ डोनेट करना चाहे लाइक 200, 400, 500, पैसे डजेंट मैटर कि आप बड़ा अमाउंट दे रहे हैं या छोटा अमाउंट दे रहे हैं, मैटर करता है कि आप कितना अमाउंट दे रहे हैं। तो आप हमें Mijesh Kumar M I J E S H K U M A R J M P at the rate Gmail dot com पर आप हमें ईमेल कर सकते हैं। J M P at the rate Gmail dot com पर आप हमें मेल कर सकते हैं अगर कोई डोनेट करना चाहते हैं तो। और ये जो मैं ईमेल आईडी लिख रही हूँ, ये ईमेल आईडी हमारे डिस्क्रिप्शंस में भी मेंशन्ड है, ये ईमेल आईडी हमारे डिस्क्रिप्शंस में भी मेंशन्ड है। ओके, तो बस आज के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर से हम नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care, see you soon and have a nice day. Stay safe, stay healthy. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।